हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आइए बेटा आज के इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे क्लास नाइन्थ का एक्सरसाइज 11.1 से question number 4। Construct the following angles 75 degree, 105 degree and 135 degree. हमें बेटा ये एंगल कंस्ट्रक्ट करने हैं। एक्चुअली क्वेश्चन में एक और पॉइंट है कि ज-, इनको जस्टिफाई भी करना है, आपने वेरीफाई भी करना है प्रोटेक्टर से, वो आप खुद से कर सकते हो। मैं केवल आपको कंस्ट्रक्शन सिखा रहा हूँ इसकी। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 4 क्या है। यहाँ पर मान लीजिए हम एक काम करते हैं, कोई भी एक लाइन ड्रॉ करते हैं ए बी, क्लियर। ये है पॉइंट बी और ये है पॉइंट ए। ये ए को मैंने स्टार्टिंग पॉइंट कंसीडर किया और यहाँ से कोई भी एक रेडियस चूज कर लीजिए, कितनी भी, मैंने थोड़ी सी इतनी ये रेडियस चूज करी। अब पॉइंट ए को सेंटर मानते हुए आपने एक आर्क ड्रॉ करनी है। Draw an arc by taking A as the centre. Clear है? मैं पेन का यूज कर रहा हूं, आपने पेन नहीं यूज करना, आपने पेंसिल यूज करनी है बेटा। यहां पर हमने एक आर्क ड्रॉ करी है, पॉइंट कुछ एक रेडियस लेकर के अपनी तरफ से, एक मिनट यहाँ पे अच्छी तरह से नहीं बना तो मैं इसको दोबारा एक बार ड्रॉ कर लेता हूँ। ये ऊपर वाला है बेटा, नीचे वाली आर्क मेरे से गलती से लग गई थी, ठीक है, तो ऊपर वाली आर्क है ये। तो अब ए पॉइंट को मैंने सेंटर मानते हुए एक आर्क ड्रॉ कर ली है। मान लीजिए ये आर्क ए बी पर पॉइंट डी पर कट करती है, क्लियर। तो आप सबसे पहले यहां पर एक काम कीजिए, 90 डिग्री का एंगल बनाइए, जो कि आपको पता है कैसे बनाते हैं आप। हमें कितने डिग्री का बनाना है, 75 डिग्री का एंगल बनाना है। एक हम 60 डिग्री और एक 120 डिग्री, इन दोनों के बीच में कौन सा एंगल लाई करता है बेटा, दैट इज 90 डिग्री। क्लियर। अब यहां से हमने एक लाइन ड्रॉ करी तो ये अपना हो गया 90 डिग्री का एंगल। क्लियर है। अब आपको पता है बेटा 75 कहां पर लाई करेगा, 90 और 60 के बीच में। देखिए आप दोनों का एवरेज निकालिए, 90 का और 60 का, तो वो 75 आएगा। तो इसका मतलब हमें जो एंगल बनाना है वो इन दोनों के बीच में बनाना है। ये तो हो गया अपना 90 डिग्री यहां से और यहां से 75 डिग्री। अब आप देखिए इसकी लेंथ की, जो इन दोनों की लेंथ है ना, इसके आधे से ज़्यादा रेडियस लेनी है आपने। मतलब देखिए एक तो 60 डिग्री वाला पॉइंट आपका ये रहा और 90 वाला पॉइंट ये, इसके आधे से ज़्यादा कितनी भी आर्क ले सकते हो। मैंने अपनी मर्जी से कुछ आर्क ले ली ऐसे। अब इन दोनों का मिड पॉइंट आपने निकालना है।
एक आर्क यहाँ से ड्रॉ करी और एक आर्क ये ड्रॉ करी बेटा हमने। तो इन दोनों पॉइंट्स को मिलाया तो ये हो गया बेटा हमारे पास 75 डिग्री का एंगल। क्लियर है बेटा, समझ में आया? तो अभी इसको आपने कैसे लिखना है वो इसके स्टेप्स हम मैं आपको अभी शो करता हूँ। तो बेटा आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स लिख दिए हैं। ये अलग स्टेप्स है आपके क्वेश्चन नंबर फोर के फर्स्ट पार्ट के लिए। जैसे draw the line A B, सबसे पहले हमने लाइन ए बी ड्रॉ करी और फिर हमने क्या किया, ए को स्टार्टिंग पॉइंट लेते हुए यहाँ पर एक 90 डिग्री का एंगल ड्रॉ किया। ये आपको पता है इसका स्टेप ऑलरेडी कैसे है, ये हम पहले आपको करवा चुके हैं 90 डिग्री एंगल कैसे बनाना है। जो एंगल सी ए बी है ये 90 डिग्री का है। क्लियर? इसके स्टेप्स हमने बार बार नहीं लिखने यहाँ पर। फिर हमने क्या किया, 60 डिग्री का एक एंगल लेना है। ए पॉइंट को सेंटर मानते हुए हमने एक आर्क ड्रॉ करी जो कि ए बी को पॉइंट डी पर कट करती है। फिर डी को सेंटर मानते हुए मैंने एक और आर्क ड्रॉ करी जो कि पहले वाली आर्क को ई पॉइंट पर कट करती है। अब ई को और एफ को, इन दोनों को हमने सेंटर माना, ई और ई एफ को और ई को, और यहाँ से सेंटर मानते हुए हमने एक आर्क ऊपर दो आर्क ड्रॉ करी जो एक दूसरे को पॉइंट जी पर कट करते हैं। तो हमारे पास एफ और ई का मिड पॉइंट आ गया जी, और यहाँ से मैंने लाइन को मिलाया तो बी ए जी, ये बेटा हमारे पास एंगल आ गया 75 डिग्री का। क्लियर है बेटा, समझ में आया? तो चलिए इसको नोट कर लीजिए, फिर हम करते हैं वो एंगल ऑफ 105 डिग्री। तो चलिए बेटा अब समझते हैं 105 डिग्री का एंगल कैसे बनाएं। तो वही सबसे पहले हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे। क्लियर है बेटा? हमने यहाँ पर एक पॉइंट ए लिया जो कि हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है, और ये है अपना बी इधर। तो ए को सेंटर मानते हुए, अच्छा सबसे पहले आपने एक काम करना है, ए बी को फर्दर एक्सटेंड कर दो। ए बी को मैंने एक्सटेंड कर दिया up to the point X. Clear है? ए बी को एक्सटेंड कर दिया पॉइंट एक्स तक। तो अब मैंने क्या किया, कोई भी एक रेडियस लेते हुए यहाँ पर एक आर्क ड्रॉ करी।
क्लियर है बेटा? यहाँ पर हमने एक आर्क ड्रॉ करी, तो जब हम यहाँ एक आर्क ड्रॉ करेंगे तो पॉइंट ये आर्क जो लाइन ए बी है उसको कट करती है पॉइंट मान लीजिए सी पर। क्लियर? और यहाँ से अब मैंने क्या किया, सी पॉइंट को सेंटर मानते हुए, देखिए इसकी ओपनिंग वो सेम रखनी है, इसको कम ज़्यादा ओपन नहीं करना, same to same opening. Point C को सेंटर मानते हुए हमने एक आर्क लगाई। क्लियर? ये 60 डिग्री की है, आपको पता है। फिर हमने इसको सेंटर मानते हुए एक और आर्क लगाई जो कि कितने डिग्री के लिए है, 120 डिग्री के लिए। ये आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो। तो इन पॉइंट्स को नाम दे दीजिए आप, ये पॉइंट डी और ये पॉइंट ई। क्लियर है बेटा? अब इन दोनों से का सेंटर कैसे निकालेंगे, 90 डिग्री का एंगल बना करके, जो कि आपको ऑलरेडी आता है। क्लियर है ना? तो ये हो जाएगा बेटा आपका एंगल ऑफ 90 डिग्री। क्लियर है बेटा? अब ये तो हो गया आपका 90 डिग्री का एंगल, तो A B C D E, अब इस पॉइंट को मैंने नाम दे दिया एफ पॉइंट। क्या नेम दिया इसको बेटा हमने, एफ पॉइंट। अच्छा, अब यहाँ पर देखिए आप 90 और 120 का एवरेज निकालिए, 90 और 120, ये 120 के लिए, ये 90 के लिए, दोनों का एवरेज निकालेंगे तो 105 आएगा। क्लियर है ना? तो यहाँ से हमने एक आर्क ड्रॉ करी, तो ये आर्क हमने ए से पॉइंट से अब इस आर्क पर एक पॉइंट मिलाया, तो ये आपका एंगल बनेगा 105 डिग्री का। देखिए भाई, ये तो था 90 के लिए और ये 120 के लिए, तो दोनों का जब एवरेज निकालोगे वो कितना आएगा, 105 डिग्री। तो अब इसको कोई भी नाम दे दो, पी पॉइंट बोल देता हूँ मैं इसको। तो so here the angle P A B, this is 105 degree. Clear है बेटा? अब आप इसके स्टेप्स को लिख सकते हैं। तो बेटा देखिए यहाँ पर आप नोट कर सकते हैं अलग-अलग स्टेप्स यहाँ 105 डिग्री का एंगल बनाने के लिए जो हमने यूज़ किए हैं। ये डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स हैं, ठीक है। टोटल 5 स्टेप्स, 1 2 3 4 एंड 5। ये स्टेप्स आप नोट कर सकते हो। मतलब ज़रूरी नहीं है बेटा एज इट इज़ आपने स्टेप लिखना है, आप अपने तरीके से अपनी वर्डिंग में भी स्टेप्स को लिख सकते हो। क्रैमिंग नहीं करनी है किसी ने कि पहले ये स्टेप फिर ये स्टेप, क्लियर है ना। तो आप अपने वे में, लेकिन सही स्टेप सही होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप कुछ भी लिख रहे हो, ले अपने तरीके, अपनी मतलब अपनी लैंग्वेज में भी आप इसको डिफाइन कर सकते हो।
तो अब देखिए बेटा, हम बनाते हैं अपना एंगल ऑफ 135 डिग्री, मतलब अपना 135 डिग्री का एंगल हम ड्रॉ करेंगे कि कैसे इसको बना सकते हैं। देखिए सबसे पहले हमने, मैंने स्टेप्स ऑलरेडी यहाँ पर लिख दिए हैं इसके लिए। एक लाइन ए बी हमने ड्रॉ करी, उसके ऊपर 90 डिग्री का एंगल बनाया। बार बार इसका स्टेप हमने रिपीट नहीं करना, ऑलरेडी पता है 90 डिग्री का एंगल कैसे बनाते हैं। फिर हम क्या करेंगे बेटा, ये जो ए बी है इसको एक पॉइंट एक्स तक प्रोड्यूस करेंगे पीछे। देखिए इस ए बी को हमने पीछे और प्रोड्यूस किया पॉइंट एक्स तक। ये यहाँ पर अपना पॉइंट है बेटा एक्स, क्लियर है। ए बी को पॉइंट एक्स तक हमने पीछे प्रोड्यूस किया। अब draw a arc from the A, अब ए को मैंने सेंटर मानते हुए एक आर्क ड्रॉ करी है बेटा, यहाँ पर ये आर्क बनाई है मैंने एक, क्लियर है। ये जो आर ए को सेंटर मानते हुए मैंने आर्क बनाई है वो इस लाइन को पॉइंट कहाँ पर कट करती है, एक मिनट, पॉइंट पी पर। मतलब कि बेटा ये वाला जो अपना पॉइंट है इसका नाम मैंने रखा पी। बात समझ में आ गई है ना? लो एक बार मैं दोबारा लिख देता हूँ इसको। ये है आपका पॉइंट पी, मतलब ये जो आर्क बनी है अपनी, ये वाली आर्क, वो इस लाइन को पॉइंट पी पर कट करती है। अब बेटा देखिए यहाँ से ये जो पूरा एंगल है ना, ये पूरा कंप्लीट एंगल, ये जो अपना पूरा कंप्लीट एंगल बना है, ये सारा का सारा एंगल 180 डिग्री का बना है। कितने डिग्री का बना है? 180 डिग्री का। क्लियर है? तो अब यहाँ से एंगल वन, मतलब ये देखिए ये, ये पूरा घूमते हुए जितना एंगल आया, क्योंकि आपको पता है एक स्ट्रेट लाइन पर जितने एंगल होते हैं वो सारे कितने के होते हैं, 180 डिग्री के। तो ये कंप्लीट सीधी लाइन बन गई ना, स्ट्रेट लाइन बन गई, तो ये एंगल कितने डिग्री का, 180 डिग्री का। अब हमने डी, ये है 90 डिग्री का एंगल और ये यहाँ पर 180 डिग्री का। अब 90 और 180 का एवरेज निकाल के देखिए बेटा आप, 90 और 180 का एवरेज क्या आएगा, दैट इज 135। कितना आएगा, 135। कैसे निकालोगे एवरेज, 90 और 180 दोनों को ऐड करो और 2 से डिवाइड कर दो, तो आपके पास आएगा आंसर 135। तो देखिए मैंने अब डी पॉइंट को सेंटर माना, अब सेंटर मानते हुए मैंने अपनी मर्जी से एक आर्क ड्रॉ करी बेटा, क्लियर। ऐसे ही पॉइंट पी को मैंने क्या किया, सेंटर माना और एक आर्क ड्रॉ करी। अब ये दोनों के दोनों एक दूसरे को कट करते हैं, जिस पॉइंट पर कट किया मैंने उसको नाम दे दिया आर। क्या नाम दे दिया बेटा, आर। तो पॉइंट ए से आर को मिलाओ तो आपके पास एक लाइन आएगी। ए से आर को मिलाया तो हमारे पास एक लाइन आई, इसने एंगल जो बनाया वो 135 डिग्री का है। ये एंगल आर ए बी, ये कितने डिग्री का है बेटा, 135 डिग्री। क्लियर है बेटा, समझ में आया? तो चलिए बेटा वीडियो को पॉज करके आप यहां तक नोट कर लीजिए। तो क्लियर है बेटा, नोट कर लिया आपने? तो ठीक है बेटा, अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम इसके नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you and have a nice day.